कई बार ऐसा होता है किसी भी डॉक्यूमेंट की डेफिशिएंसी की वजह से लास्ट मोमेंट पर खास करके प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बोलती हैं कि आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया गया है, आपका एडमिशन नहीं है, आपके ये डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं थे या आपने फीस पूरी नहीं दी, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को मुनाफे से मतलब है अपने, ना कि आपके फ्यूचर से। दोस्तों, हमारी कई सारी वीडियोस को देखने के बाद जिन स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया अलग अलग कॉलेज अलग अलग यूनिवर्सिटीज में, काफ़ी नॉलेज आप लोगों ने गेन की हमारी पिछली वीडियोज़ के माध्यम से, कैसे आप B.Ed में एडमिशन लेंगे, कैसे आप जो टेट एग्जाम्स होते हैं जो आफ्टर B.Ed आप जो करेंगे किस तरह क्वालिफाई आप करेंगे, साथ ही B.Ed की फीस क्या होती है, उसका ड्यूरेशन क्या होता है, एक साल की B.Ed कब होगी, ऐसे कई सारे सवालों के हमने जवाब दिए। पर अभी जितने भी स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया B.Ed में, वो सभी अब सवाल पूछते हैं कि सर B.Ed का एडमिशन तो हमने ले लिया, अब उसके आगे हमें क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए, मतलब कि हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए कि हमारे साथ B.Ed में कोई प्रॉब्लम ना हो, या ऐसा ना हो कि बाद में फीस बढ़ा दी जाए, या कंसल्टेंट के द्वारा या कॉलेज के द्वारा हमारे साथ कोई भी फ्रॉड हो जाए। ऐसे कई सारी चीजें हैं या कई सारे ऐसे प्रोसेस हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है। आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि एडमिशन लेने के बाद जब आप B.Ed में एडमिशन ले लेते हैं तो उसके बाद आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी है। गलती आप अगर करते हो तो आपके साथ भी प्रॉब्लम जरूर हो सकती है। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस आपके लेकर आते हैं और देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, हमारे देश में हर साल लाखों स्टूडेंट्स B.Ed करते हैं, B.Ed करते हैं, B.Ed करने के बाद में सपना बुनते हैं कि वो टीचर बनेंगे, कहीं ना कहीं जाकर किसी स्कूल को ज्वाइन करेंगे। उससे पहले B.Ed करना ही उन लोगों के लिए बहुत बड़ी एक महाभारत हो जाती है। क्यों? क्योंकि कई बार वो गलत हाथों में चले जाते हैं, या फिर गलत कॉलेज में एडमिशन हो जाता है, या फिर कॉलेज उनकी डेफिशिएंसीज को देखते हुए जो गलतियां आपने कर दी उन गलतियों को देखते हुए आप लोगों से पेनल्टी चार्ज करता है, या जब एग्जाम्स होते हैं तो आपके एडमिट कार्ड नहीं आते हैं। ये होते क्यों हैं? कुछ गलतियां हैं जो आप करते हैं, उन्हीं गलतियों के लिए तीन चार गलतियां मैं आपको बताऊंगा। इन गलती आप बिल्कुल ना करें, करोगे तो आपको भुगतना होगा। सबसे पहली बात, माइग्रेशन। माइग्रेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आप किसी दूसरे स्टेट के हैं और अब आप दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हैं तो माइग्रेशन टाइमली सबमिट कर दें अपने कॉलेज को। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो नॉन अटेंडिंग B.Ed कर रहे हैं, जो क्लासेस नहीं लगा रहे हैं। खास करके उनको ये बात जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने किस अपनी सेटिंग से नॉन अटेंडिंग किया वो एक बात अलग है, बट जो ये फॉर्मेलिटीज़ होती हैं अगर आपने नहीं की तो आपको प्रॉब्लम फेस होगी, आपको प्रॉब्लम्स का खामियाजा भुगतना जरूर पड़ेगा। आप माइग्रेशन टाइमली सबमिट कर दें। अगर आपने सबमिट नहीं किया है तो अभी जल्द से जल्द, जैसे हमारे आप वीडियो देख रहे हैं, विद इन अ वीक अपना माइग्रेशन कॉलेज को जाकर सबमिट करें, खुद सबमिट करके आए, कंसल्टेंट को ना दें।
कंसल्टेंट को आप दे देंगे, वो आने जाने के लिए अपना टाइम बचाएगा, कुछ माइग्रेशन और इकट्ठे करने में आपका वक्त निकल जाएगा, बाद में आपको प्रॉब्लम फेस करनी होगी। बेहतर है खुद अपने कॉलेज में जाएं, माइग्रेशन सबमिट करके आएं और अगर हो सके तो कुछ रिसीविंग आप ज़रूर ले लें। बाद में बोलते हैं माइग्रेशन आपने हमें दिया ही नहीं, रिसीविंग कोई आपके पास उसकी होती नहीं है, पहली बात। दूसरी बात बहुत ज़रूरी आपको जो ध्यान रखनी है वो ये कि जितनी भी फीस में आपका एडमिशन हुआ उसका एक कोई भी अंडरटेकिंग आप ज़रूर ले लें। अंडरटेकिंग अगर आपने नहीं भी लिया है तो टोटल फीस की आधी फीस जमा करके और कॉलेज से अपना नो ड्यूज ले लें पहले साल का, उस पर लिखा हो कि पहले साल की इनकी फीस पूरी कंप्लीट है, इतनी फीस इन्होंने कॉलेज में जमा कर दी है, सेकेंड ईयर की फीस इतनी जमा करनी है, तो ये भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियरी होगा, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि फ्यूचर में कॉलेज आपकी फीस बढ़ा नहीं पाएगा, जो अक्सर ऐसा होता ही है। तीसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि जिस भी किसी UNIVERSITY में आपने एडमिशन लिया, ये उन लोगों के लिए काम की बात है जिन लोगों ने किसी भी प्राइवेट UNIVERSITY में एडमिशन लिया है, उस UNIVERSITY का आप एनसीटी अप्रूवल जरूर देखें। एनसीटी अप्रूवल नहीं है तो एडमिशन ही ना लें, और अगर एनसीटी अप्रूवल है तो भी उसको एक बार क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लें कि टोटल सीट्स कितनी है, कितने एडमिशंस हुए हैं, लास्ट ईयर क्या था, ये सब अपडेट आप चेक कर लेंगे तो शायद प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के साथ भी जो प्रॉब्लम्स हो सकती है आपके साथ, वो प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी। और चौथी और महत्वपूर्ण चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि सारे डॉक्यूमेंट जो लगते हैं B.Ed के एडमिशन होते वक्त, वो पूरे आपने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं या नहीं दिए हैं। कई बार ऐसा होता है किसी भी डॉक्यूमेंट की डेफिशिएंसी की वजह से लास्ट मोमेंट पर खास करके प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बोलती हैं कि आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया गया है, आपका एडमिशन नहीं है, आपके ये डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं थे या आपने फीस पूरी नहीं दी, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को मुनाफे से मतलब है अपने, ना कि आपके फ्यूचर से। तो ये बातें आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। आपने चाहे गवर्नमेंट UNIVERSITY में एडमिशन लिया हो या प्राइवेट UNIVERSITY में एडमिशन लिया हो, चाहे हरियाणा से कर रहे हो, यूपी से कर रहे हो, किसी भी जगह से आप B.Ed कर रहे हैं, इन डॉक्यूमेंट्स को ध्यान रखें, फीस अपनी टाइमली जमा करके रिसीविंग ले लें, माइग्रेशन का स्पेशल तरीके से आप ध्यान रखें, कब होंगे प्रैक्टिकल, कब होंगे थ्योरी एग्जाम्स, कॉलेज के आप टच में रहें ताकि आपको फ्यूचर में जो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं वो ना हो। और आपके एग्जाम तक जो जो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है सब पर हम वीडियोस लेकर आएंगे और आपको अवेयर करते रहेंगे। आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और जो जो वीडियोस के अपडेट आते हैं उनको आप देखते रहें, आपको बहुत हद तक इसकी नॉलेज मिलती रहेगी। अच्छा लगा हो आज का वीडियो दोस्तों, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें ताकि वो भी जान सके B.Ed के अपडेट्स के बारे में और क्या कुछ चल रहा है हमारे एजुकेशन सिस्टम में। दोस्तों आप नए हैं, पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो हम एजुकेशनल वीडियोस आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।